सो ये नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे Godha cabcon and insulation limited share के बारे में। तीन पॉइंट पंद्रह रुपये के पास हमें ट्रेडिंग इसकी देखने को मिल रही है। फिलहाल अगर हम बात करें इस स्टॉक में जो मूवमेंट है वो काफ़ी टाइम से हमें तीन से लेके तीन पॉइंट पचास के बीच में ही देखने को मिल रहा है। अदरवाइज उससे नीचे भी हल्का सा जाता है, बट कोई अच्छा खासा मूवमेंट इन the upside हमें देखने को नहीं मिल रहा है। मैंने स्टॉक में इन्वेस्टमेंट बनाई थी, आपको मैंने कम्युनिटी टैब में अपडेट भी किया था कि आज के दिन मैंने इन्वेस्टमेंट बनाई और मुझे अच्छा खासा उसमें प्रॉफिट भी ठीक ठाक देखने को मिल जा रहा है। ना बात करें stock already fifty two week low के आसपास ट्रेडिंग हमें देखने को मिल रही है, बट वहाँ से स्टॉक कंसोलिडेशन जोन में आ चुका है। सो क्या इस टाइम पे स्टॉक को बाय करना चाहिए या फिर स्टॉक को सेल कर देना चाहिए, उस पर करेंगे डिटेल analysis. वीडियो के अंत तक बने रहना। बात करें फिफ्टी वीक हाई स्टॉक का twenty point twenty nine point seventy five है। सो कंपनी का market cap sixty nine point ninety six crore का है। वहीं आप देखेंगे enterprise value seventy three point forty seven crore की है। वहीं पी रेशियो काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है, वहीं पी आई रेशियो थोड़ा सा कम देखने को मिलता है। पर कंपनी की प्रमोटर होल्डिंग काफ़ी अच्छी है, डेप्ट काफ़ी कम है। सो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं स्टॉक का जो फंडामेंटल है वो हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। वहीं सेल्स और प्रॉफिट ग्रोथ की भी बात करें तो ना बात करें कंपनी के जो रिसेंट क्वार्टर के रिजल्ट हैं, अगर हम रिसेंट क्वार्टर की बात करें तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा रिसेंट क्वार्टर के रिजल्ट में। बट अगर हम बात करें इस चीज़ को, जैसे यहाँ पे आपको 0.01 का देखने को मिला, वहीं 0.05, तो रिसेंट से तो अच्छा खासा रिजल्ट है। बट अगर आप प्रीवियस टाइम से देखेंगे जहाँ 0.26 देखने को मिला था हमें, ये मार्च का क्वार्टर है, तो यहाँ से हमें गिरावट काफ़ी ज़्यादा देखने को मिली है राइट नाउ क्वार्टर की अगर हम बात करें तो। सो इसमें कहीं ना कहीं हम देख सकते हैं कि प्रॉफिट जो है वो बहुत ही स्लो पेस से हमें देखने को मिल रहा है, जो एक रीज़न बनता है स्टॉक में गिरावट का। ना बात करें कन्फर्मेशन की कि क्या इसमें लाइबिलिटीज़ और एसेट्स हमें बढ़ने को मिल रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं लाइबिलिटीज़ और एसेट्स इसमें यहाँ पर बढ़ने को मिले थे, उसके बाद से लगातार इस कंपनी में गिरावट हमें देखने को मिल रही है लाइबिलिटीज़ और एसेट्स को लेकर। सो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है स्टॉक, बट अगर हम इसके रिजल्ट्स की बात करें, एसेट्स की बात करें, तो वो हमें गिरते हुए देखने को मिल रहे हैं। ना बात करें कंपनी के प्राइस चार्ट की, इस पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि स्टॉक के अंदर प्रमोटर्स एंड पब्लिक की होल्डिंग है। वहीं आप देखेंगे O F I D S की कोई भी एंट्री नहीं है। वहीं देखेंगे तो आपको प्रमोटर्स की होल्डिंग गिरती हुई देखने को मिलेगी अगर आप दिसंबर से लेकर अभी के क्वार्टर के रिजल्ट की बात करें तो। ना बात करें इसके प्राइस चार्ट की, आप देखेंगे कि 6.1% का हमें गिरावट देखने को मिला है एक साल के बीच बीच में। सो कोई बड़ा गिरावट नहीं है जिसने भी यहाँ कहीं पे इन्वेस्टमेंट इसमें बनाया होगा। तो ना बात करें कंपनी के अंदर आप एक चीज़ देखेंगे कि एक तो प्रमोटर की होल्डिंग है और दूसरी इसमें पब्लिक की होल्डिंग है। सो कहीं ना कहीं स्टॉक डिपेंड हो जाता है थोड़ा सा ऑपरेटर्स पे भी। यहाँ पे आप देखेंगे कंपनी में हमें ऑपरेटर्स की एंट्री देखने को मिली और काफ़ी ऊपर तक इस स्टॉक को लेकर गए, एग्जिट किया यहाँ पे और तुरंत स्टॉक गिर गया। आप देखेंगे कि जो ये वाला प्राइस है ये कंपनी का रियल प्राइस है, ऑपरेटर्स जो ले जाते हैं वो हमें ये वाले प्राइस देखने को मिलते हैं और ऑपरेटर ने पिछले टाइम पर भी इसी प्राइस के पास से हमें इसमें जो है मूवमेंट दिखाना चालू किया था। सो एक चीज़ आप याद रखिए, जब भी पेनी स्टॉक्स में कंसोलिडेशन आता है तो उसमें एक बड़े, जैसे कि नहीं कहते हैं तूफान के पहले शांति का समय, तो वो वाला समय आपको देखने को मिल सकता है। स्टॉक में शांति का समय है तो समझ जाइए कि पेनी स्टॉक में अगर शांति का समय आया तो मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। हो सकता है छः से सात महीने लग जाएँ, बट जो मूवमेंट होगा वो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है। ना बात करें कंपनी तीस रुपये तक गई थी, फिलहाल आपको ये कंपनी तीन रुपये तक देखने को मिल रही है। दस गुना प्रॉफिट का पोटेंशियल है कंपनी के अंदर। देखिए, आप ये सोचेंगे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग होने के बाद रिजल्ट अच्छे नहीं दे पा रही है, तो देखिए रिजल्ट तो कभी भी चेंज हो सकते हैं, कभी भी कंपनी का एसेट बढ़ सकता है। लेकिन अगर आप उस मूवमेंट से चूक गए, जैसा कि आप जानते हैं तीन रुपये का स्टॉक है, तीन पॉइंट वन के पास चल रहा है, अगर आप इसमें स्टॉप लॉस लगाते हैं दो पॉइंट पचास का, अराउंड आपको साठ पैसे का लॉस रहेगा। साठ पैसे का लॉस रखिए, उसके बाद अगर नीचे जाता है तो बेच दीजिए। बट अगर उस साठ पैसे की वजह से अगर आप यहाँ पे दस गुना प्रॉफिट बनाते हैं तो वो कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात रहेगी और एक बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा in the upcoming time. So बने रहने की सलाह है, अगर आप बने रह सकते हैं, आप एक छः से सात महीने और एक साल तक का पेशेंस रख सकते हैं, तो स्टॉक में बने रहिए, मूवमेंट आपको डेफिनेट पॉइंट पर देखने को मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, subscribe to my channel for more updates on these stocks.